shehzad poonawalla जी, शुरुआत आपसे ही करते हुए, arvind kejriwal को आपने सुना अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जबरदस्त तरीके से BJP पर हमला करते हुए वो ये कहते हैं कि अगर केजरीवाल ईमानदार नहीं है, अगर केजरीवाल भ्रष्टाचारी है तो फिर दुनिया में कोई भी ईमानदार नहीं है।
नहीं,
उन्होंने कहा झूठे आरोप लगाए गए हैं BJP की ओर से और झूठे आरोपों में CBI ईडी पूछताछ के लिए बुला रही है।
हर चोर, हर भ्रष्ट और हर आतंकवादी यही कहता है कि मैं निर्दोष हूं और अगर मैं आतंकवादी हूं तो दुनिया में सबको ही आतंकवादी। ये हर भ्रष्ट और आतंकवादी प्रवृत्ति का आदमी यही कहता है। पहले तो वो कहते हैं बढ़ती हुई लोकप्रियता, गुजरात में क्या हुआ दो हज़ार चौदह में नोटा से कम, दो हज़ार उन्नीस में नोटा से कम, हिमाचल में नोटा से कम, महाराष्ट्र में नोटा से कम, हरियाणा में नोटा से कम, उत्तर प्रदेश में सत्तानवे परसेंट डिपॉजिट जब्त। गुजरात गुजरात में क्या हुआ, उसके अलावा आप देख सकते हैं कि गोवा में क्या हुआ, उत्तराखंड में क्या हुआ, पूरी पार्टी जब्त हो गई, पूरी पार्टी बैठ गई। परंतु मैं आता हूं दो तीन मुद्दों पर जो बहुत अच्छी बात है, बड़ी उपलब्धि है।
लेकिन राष्ट्रीय पार्टी तो बन गई है ना आप। हम्म
और राष्ट्रीय पार्टी बनते ही किस प्रकार से पंजाब से लेकर दिल्ली तक उनके भ्रष्टाचार के कारनामे फैले, कुछ सबसे यंगेस्ट करप्ट नेशनल पार्टी भी बन चुकी है, ये भी उपलब्धि उन्हीं की है।
हम्म
मैं आपको दो तीन उदाहरण गिनाता हूं। देखिए, आज कोई भी स्पेसिफिक सवाल का जवाब नहीं आया। गौरव भाटिया जी ने स्पेसिफिक सवाल उठाए थे, शराब घोटाला हुआ या नहीं हुआ हम नहीं कह रहे।
हम्म
हाई अभी कोर्ट का ऑर्डर आया है, मनीष सिसोदिया को बेल जब नहीं मिली थर्टी फर्स्ट मार्च को, तब कोर्ट ने कहा है कि वो आर्किटेक्ट है शराब घोटाले के, नब्बे से सौ करोड़ रुपए मतलब पैसे भी मिल गए कहां पे है। उसके अलावा उन्होंने कहा है कि जीओएम और कैबिनेट ने यह फैसला लिया मिलकर, तो केजरीवाल की भी जवाबदेही बनती है।
हाँ।
अगर आपने नहीं किए चोरी तो दस महीने से सत्येंद्र जैन को राहत क्यों नहीं मिली?
हम्म
उसको हवालेबाज तीन तीन कोर्ट ने कहा है। क्यों मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट तक राहत नहीं मिली?
हम्म
क्या कोर्ट भी हमारे साथ विद्वेष की भावना में मिला हुआ है? और आखिरी बात, जो स्पेसिफिक सवाल जो हम पूछ रहे हैं बार बार, वो ये है कि ये उनकी सरकार के दो शोकॉज नोटिस, मैं बार बार आपके साथ सौभाग्य मिला था दोपहर को भी, मैंने पूछा कि ये शोकॉज नोटिस दो हज़ार इक्कीस में इशू किए गए थे इनकी एक्साइज डिपार्टमेंट के द्वारा इंडो स्पिरिट्स को, परंतु जैसे पैसे आया इस पर कार्रवाई बंद हुई, अन्यथा क्योंकि ये विधायक साहब हमारे साथ बैठे, बताया कि क्या कार्रवाई की गई इस पर, बताया कि क्या रिश्ता है दिनेश अरोड़ा के साथ जिसके चीका नाइट क्लब में मनीष सिसोदिया गए थे, ये शराब मंत्री वहां पर गए थे।
ठीक है। हम्म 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 हाँ ठीक है। Kuldeep kumar जी, उनके सवालों का जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं शो कॉज नोटिस जारी किया गया लेकिन बाद में जब पैसे मिल गए तो फिर उसको रद्दी टोकरी में फेंक दिया गया था। इस पर कोई जवाब है आपके पास? और साथ ही फेस टाइम के जरिए अगर मुख्यमंत्री की किसी से बात हो रही है, उसके ऊपर इतने गंभीर आरोप लग रहे हैं, तो फिर जांच के दायरे में सीएम अगर आए हैं तो इसमें BJP कहां से आ गई? कुलदीप जी।
देखिए चित्रा जी, ना कोई खाता ना कोई बही, और जो shehzad poonawalla और उनके मोदी जी कह दें वही सही। आज तो इस देश में यही चल रहा है। मतलब shehzad poonawalla बोल रहे हैं, क्या सबूत मिला इनको अभी तक ये तो नहीं बता पाए आपके चैनल पे। अभी इन्होंने कहा रिकवरी हो गई, कितने पैसे की रिकवरी हुई बताइए। पांच सौ से ऊपर अधिकारी तुम्हारे लगे हुए हैं पिछले छह महीने से जांच करने के लिए, कुछ उनके हाथ में नहीं आया, लेकिन मनीष जेल में है।
हम्म
जैन साहब के ऊपर आज तक कुछ हाथ में नहीं आया, लेकिन वो जेल में है। आप फेस टाइम की बात करते हो, कोई सबूत नहीं है इनके पास।
हम्म
आके कहते फेस टाइम पे कॉल हुई, व्हाट्सएप पे कॉल हुई, कोई सबूत इनके पास नहीं है। बस आके झूठी बकवास करना। और इसके पीछे क्या कारण है मैं बताता हूं ना आपको, कारण क्या है।
हम्म
कारण केवल एक है कि arvind kejriwal जी ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो साठगांठ थी, जो कंपनियां थी, वो अडानी की नहीं थी। अडानी तो कमीशन एजेंट थे, मेन आदमी तो नरेंद्र मोदी जी थे जिनकी कंपनियों में इन्वेस्ट हो रहा था, जिनको श्रीलंका में डील दिलाई जा रही थी, जिनको जाके बांग्लादेश में डील दिलाई जा रही थी, वो मोदी जी थे।
हम्म हम्म
एयरपोर्ट, सेल, सीपोर्ट सब दे दिया, एल आई सी दे दिया,
मोदी जी की कौन सी कंपनी है कुलदीप जी? हाँ,
मैं इसका जवाब दे देता हूं,
सब कुछ।
एक बार जवाब, कौन कौन सी कंपनी है नरेंद्र मोदी की?
मोदी जी की कौन सी कंपनी है? जितनी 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 कंपनियां अडानी जी की हैं, जो सेल कंपनियां विदेशों में बनाई गई, वो सारी कंपनियां मोदी जी की थी।
हाँ। हाँ।
बस
अडानी तो सिर्फ फेस थे, कमीशन एजेंट थे, वो सारी कंपनियां मोदी जी की थी जो कंपनियां बनी हुई है विदेशों के अंदर, जिनके जिनके लिए जांच जेपी सिंह की बात हो रही है।
हम्म हम्म तो इसका शराब घोटाले से क्या लेना देना है?
लेकिन जेपी लेकिन लेना देना क्यों नहीं है?
हाँ।
शराब घोटाला तो हुआ ही नहीं, ये तो एक बनी बनाई कहानी है।
हाँ।
और मैं तो कह रहा हूं कि अब तो मुझे लगता है कि भाजपा के अंत की शुरुआत हो चुकी है। इनको पता है कि आम आदमी पार्टी ने पिछले दस साल के अंदर arvind kejriwal जी की जो देश भर में लोकप्रियता बढ़ी है, उससे लोग डरते हैं, ये लोग घबराते हैं।
हाँ। हम्म लोकप्रियता से डर गई है B J P शहजाद जी, और इसी वजह से मनोहर कहानियां बनाई जा रही हैं उनको लेकर।
इनको पता है कि आम आदमी पार्टी अरविंद केजरी arvind kejriwal जी, मैं
मैं जवाब दे सकता हूं।
हाँ हाँ,
चित्रा जी चित्रा जी एक मिनट, चित्रा
मेरा
जब बोल लीजिए जल्दी से उनकी बात खत्म हो जाए।
जी मैं एक मिनट, अरविंद kejriwal जी इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं, इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने I R S की नौकरी छोड़ी केवल ईमानदारी के लिए, राजनीति को साफ सुथरा करने के लिए।
हाँ। हम्म हम्म
arvind kejriwal इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं।
ठीक है,
और लोग कहते हैं कि भ्रष्टाचार का एक ही कारण arvind
चलिए अब मुझे,
ठीक है।
kejriwal, और मैं ईमान मैं आपकी चैनल पर जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि arvind kejriwal जी एक रुपए के भ्रष्टाचार में शामिल नहीं हो सकते हैं।
हाँ हाँ, कट्टर ईमानदार हैं वो, भ्रष्टाचार नहीं कर सकते हैं shehzad poonawalla जी।
भाजपा केवल और केवल उनको फंसाने की कोशिश कर रही है, आम आदमी पार्टी को खत्म करने की कोशिश कर रही है।
मैंने जो भी कहा है कोर्ट के आ, आदेश के अनुसार कहा है और मैं आपको तथ्य प्रस्तुत करता हूं।
हम्म हम्म हम्म
ये कोर्ट का ऑर्डर है, para forty four page thirty of thirty four.
हम्म
इसमें लिखा गया है कि सौ करोड़ रुपए मनीष सिसोदिया को मिले, पॉइंट नंबर वन। आर्किटेक्ट है शराब घोटाले के, ये फाइंडिंग है।
हम्म
पॉइंट नंबर टू, उन्होंने कहा सत्येंद्र जैन के खिलाफ कुछ नहीं है। ये ट्रायल कोर्ट ने ई डी की चार्जशीट का कॉग्निजेंस लेते हुए उनको कट्टर हवालेबाज कहा है और प्राइमा फेसा उनके खिलाफ चार्जेस है।
हम्म
ये दो हज़ार उन्नीस का अगस्त का हाईकोर्ट का ऑर्डर है जिसमें उनको हवालेबाज कहा है। इसके अलावा तीसरी बात मैं बोलता हूँ, ये सारी चीजें छोड़ दो। लालू प्रसाद यादव तो चार बार कन्विक्ट हुए, पहली बार यू पी ए के जमाने में कन्विक्ट हुए। कुलदीप जी केवल एक स्टैंड ले ले कि क्या लालू प्रसाद के खिलाफ वेंडेटा हुई है, क्या वो भ्रष्ट है, आर जे डी भ्रष्ट है। और आखिरी बात मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ, देखिए स्पेसिफिक सवाल का एक भी जवाब नहीं आया, मैं और स्पेसिफिक सवाल पूछना चाहता हूँ। ये नहीं क्यों, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि वो
शराब घोटाले पे बात हो रही है, आप लालू यादव पे क्यों पहुंच रहे हैं? हाँ।
अरे महबूबा मुफ्ती जो अफजल गुरु को
वो कहां कहां पहुंच गए, लोकप्रियता से लेकर अडानी तक।
हम्म
शहीद मानती है, तुम उनके साथ समझौता करते
मैडम देखिए, आपने उनको मौका दे दिया मेरे फ्लो को तोड़ने का,
ठीक है कुलदीप जी एक
हो, तुम उनसे
भाई
सेकेंड,
गले मिलते
आपने
कुलदीप जी
हो, नहीं मिलते हो
आपने उनको
एक सेकेंड,
क्या?
एक मिनट एक्स्ट्रा
ठीक है
बताओ,
दे दिया, मेरा भी तो हो जाने
ठीक है, अब
तुमने उनसे गले मिले, तुम
दीजिए। आपने उनको
ठीक है सर, मैं इतना एक सेकेंड
देशद्रोही नहीं हो?
ये
आप बताओ, दो देशद्रोही है नहीं है वो
शहजाद जी, इतनी बेचैनी ठीक नहीं है,
पर
बताओ।
मैं यहाँ पर टाइम देखकर किसी को मौका नहीं
पर
तुमने सरकार
देती हूँ,
आ, ये फ्लो
चलाई बीजेपी के साथ
आराम से
टूट जाता है,
मिलके।
प्लीज।
जनता को समझ नहीं आता।
ठीक है सर, फ्लो के चक्कर में यहाँ पर भाषण देने की इजाजत नहीं दी जाएगी ना, अपनी बात रखिए।
मुझे जवाब देने दीजिए, मैं आपको मैं भाषण कभी नहीं देता हूं चित्रा जी, मैं अपनी पॉइंट टू पॉइंट बात रखता हूं।
ठीक है ठीक है शहजाद जी, लेकिन इतना इतनी नाराजगी ठीक नहीं है।
मैं एक लौता ऐसा प्रवक्ता हूं पॉइंट टू पॉइंट बात रखने वाला।
ठीक है, बोलिए बोलिए बोलिए।
देखिए दो विषयों पर मैं बताता हूं।
हाँ
ये पहले तो मैं आपको बता दूं, चलिए अडानी का विषय पहले उठा देते हैं। अडानी का विषय इन्होंने महाशय ने मार्च में उठाया, ये केस अगस्त से चल रहा है, अगस्त से अगर कोई सबूत नहीं है तो कॉश करवा देते।
ठीक है। हम्म हम्म
परंतु दूसरी बात चुनौती दे रहा हूं, अडानी का एक सौ डेढ़ सौ मेगावाट का पंजाब में पावर प्रोजेक्ट है और वो पावर प्रोजेक्ट का प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूं आपके चैनल पे।
हम्म
ये ये कांग्रेस के जमाने में मिला पर अभी भी है।
हम्म हम्म
अगर ये अडानी के साथ नहीं है और हम है ना अडानी के साथ, अभी घोषणा कर दे कैंसिल कर रहे पंजाब का प्रोजेक्ट, पहली बात। दूसरी बात, मैंने कोर्ट का ऑर्डर दिखाया है कि ये कट्टर बेईमान है। क्या मैं arvind kejriwal की मानूं, उसकी सर्टिफिकेट की मानूं? आठ सौ करोड़ का ऑडियो टेप कहां है आज तक? और तीसरी बात, ये धवन कमेटी रिपोर्ट, इनकी रिपोर्ट क्या ढाई फीसद से बारह फीसद कमीशन करने के लिए कहा था?
हम्म
क्या होलसेल देने के लिए कहा था प्राइवेट सेक्टर को? क्या मैन्युफैक्चरिंग और ब्लैक लिस्टेड कंपनी को आने के लिए कहा था?
ठीक है, ठीक है,
मैं स्पेसिफिक बात कर रहा हूं,
अरे
हम्म जवाब दीजिए कुलदीप जी।
अब स्पेसिफिक जवाब दो। और लालू का लालू का इशू आपने बोला ना, लालू
हाँ
मैं भी स्पेसिफिक कर लेता हूं, मैं भी कर लेता हूं
क्यों उठाता हूं मैं हर डिबेट में लालू इसलिए उठाता हूं।
हाँ
स्पेसिफिक बात।
चित्रा जी इसका जवाब दे दूं एक लाइन में।
हाँ बोले बोले जल्दी से जल्दी से। हाँ हम्म
लालू जी का इशू इसलिए मैं उठाता हूं क्योंकि arvind kejriwal ने एक बार ट्वीट करके कहा था कि लालू सबसे भ्रष्ट व्यक्ति है, और लालू प्रसाद यादव के परिवार के बारे में उन्होंने कहा था कि ये सबसे भ्रष्ट है, चारा घोटाला किया है। आज जब वो चार बार कन्विक्ट हुए हैं तो अगर ये वेंडेटा मानते हैं लालू के खिलाफ कन्विक्शन को, या कार्रवाई प्रॉपर हुई है?
ठीक है, बोलिए कुलदीप जी, जवाब दीजिए उनके सवालों पर।
देखिए देखिए इन्होंने ईडी की बात करी, पहले मैं ईडी की बात कर लेता हूं। चंदन रेड्डी, उनसे जबरन बयान लिया गया, उन्होंने अपने कोर्ट में आके बयान बदल दिए।
हम्म
उसके अरुण पिल्लई, उनसे जबरन बयान लिया, उन्होंने आके कोर्ट में बयान बदल दिए। समीर महेंद्रू, उनसे आके जबरन बयान लिया गया, उन्होंने आके कोर्ट में बयान बदल दिए। भूषण बेलगवी, उनसे बयान लिया गया, उन्होंने बदल दिए। मतलब किस प्रकार से लोगों को धमकाया जा रहा है, बंदूक की नोक पर डराया जा रहा है, उनकी बेटी को, उनकी बच्चियों को दूसरे रूम में बैठा के धमकाया जाता है, बयान लिए जाते हैं और वो लोग आके कोर्ट में बाद में बयान बदल
कोर्ट ने बेल क्यों नहीं दी फिर?
बंदूक की नोक पर कौन डरा रहा है Kuldeep कुमार जी?
देते हैं। ये इनकी ईडी का चेहरा है। और ये और और कौन डरा रहा है?
किसके पास बंदूक है? बंदूक की नोक पर वो डरा रहा है।
ईडी और सीबीआई।
हाँ,
ईडी और
एक
बंदूक की नोक
सीबीआई
सेकेंड,
पर बयान बदला रहे हैं।
प्रधानमंत्री जी के कहने पर बंदूक की नोक पर, ईडी और सीबीआई बंदूक की नोक पर बयान बदलवा रहे हैं।
आपको समझ में आ रहा है कुलदीप जी आप क्या बोल रहे हैं? हाँ,
और बिल्कुल मुझे समझ में आ
नहीं नहीं चित्रा
एक बार उनकी
रहा है,
जी, ये बहुत गंभीर आरोप
बात हो जाए, उनकी
ईडी और
है,
बात हो जाए।
सीबीआई बंदूक की नोक पर बयान बदलवाए जा रहे हैं।
इसको इसकी पुष्टि की जाए।
हाँ
और दूसरी और दूसरी बात ये ये बार बार कहते हैं आरोप लग गए। मैं कह रहा हूं प्रधानमंत्री, आज arvind kejriwal जी ने कहा कि प्रधानमंत्री जी को उन्होंने एक हजार करोड़ रुपए दिए सत्रह सितंबर को, जांच करे सीबीआई, ईडी जेल में डाल देगी।
हाँ हाँ
अरे आप पे कोई सबूत नहीं होते हैं, आपके कोई रिकवरी नहीं होती है, ईडी जाकर कोर्ट में झूठ बोलती है, झूठा एफिडेविट देती है कि चौदह फोनों को खत्म कर दिया गया।
हाँ हम्म हम्म हम्म।